जन्मदिन भी है, डाक्टर कलाम सहाब ने भारत के डिफेंस सेक्टर में जो महान योगदान दिया है, उसके प्रति हम आभार व्यक्त करते हैं और आज की आउसर पर हम उनकी इस्मृति को नमन करते हैं। साथियों, इस भेरी लोग फिरकेंसी स्टेशन के निर्मान से जुड़े सभी स्टेक होल्डर्स को भी मैं अपनी तरफ से हार्दिक बढ़ाई देता हूं। इसके साथ ही मैं तेलंगाना सरकार का और विशेश रूपते तेलंगाना के माननिय मुख्यमंतरी स्री ए रेवंट रेड़ी जी का भी विशेश योगदान के लिए मैं तहे दिल आभार व्यक्त करता हूं। जैसा उन्होंने कहा कि राजनीत का मतलब यह नहीं है कि जो देश हित में काम हो उसे न किया जाए। और बड़े दिल के साथ उन्होंने इस काम को किया है। हम सबी जानते हैं राजनीत केवल सरकार बनाने के लिए नहीं की जाती है राजनीत यह दि की जाती है तो देश बनाने के लिए राजनीत की जाती है तो देश बनाने के लिए राजनीत की जाती है सहरी शीभाव से उन्होंने सहज रूप से अपना पूरा सहयोग परदान किया साथियों राइनेटिक दिश्टि से देखें तो तेलंगाना एक नजा राज्य है लेकिन भौगो लीकों में इतिहासिक दिश्ट कौन से इसका इतिहास कई हजार वर्स पुराना है यडिया प्राचीन इतिहास या मध्यकालीन इतिहास पर नजर डालें तो यह हमेसा से ही एक बहुत ही प्रास्परस यानि संब्रिद छेत्र के रूप में यह जाना जाता रहा है चाहे मावरे सामराज हो साथ वहन सामराज हो फिर काकती अवंस हो हर काल में यह तेलंगाना का छेत्र अपने एगरिकल्चरल एडवांसमेंट और आर्किटेक्ट्टर कांट्रिबूशन क के लिए सारे देश में जाना जाता था सिर्फ प्राचीन काल ही नहीं बलकि मैं मानता हूं कि आधनिक काल में भी तेलंगाना राज राष्ट की प्रास्परिटी में राष्ट की संब्रिद में अपना बहुत बड़ा योगदान देता रहा है साथियों प्राचीन काल से लेक मेहनत, यहां के लोगों का कड़ी कड़ा परेश्रम। मुझे कई मोकों पर तेलंगाना आने का आसर बिलता रहता है और यहां के लोगों से बाच्किछ करने का भी आसर बिलता रहता है। तो मैं उनमें एक शीज जरूर देखता हूँ, वह देखता हूँ, उनकी हार्ड वर्किंग, उनकी कड़ी मेहनद, इस शेत्र के लोगों के अंदर काम करने के प्रती, गजब की करमचता देखने को मिलती है, इफले इस शेत्र के लोग भी अभिनन्दन के पात रहें, मैं मुख्यमंत्री त्रिमांद रेवंत रेड़ी यशे कहना चाहूँगा, कि आप बड़े भागशाली हैं, कि आप इतने मेहनती लोगों का प्रत्नरित्त कर रहें हैं, और आप यहां के मुख्यमंत्री हैं, साथियों, जब यह भेरी लोग फ्रेक्वेंसी स्टेशन अपने निर्मान के बाद यह काम करना प्रारम कर देगा, यानि जब फंक्शनल हो जाएगा, तो हमारे मेरिटाइम फोर्सेज के लिए अनेक दृष्टी से यह बहुत ही महत्तपुन सिद्ध होगा, मेरी नजर में इस प्रकार के हाई टेक इंफ्राइस्टेक्शर सिर्फ एक मिलिटरी स्टेबलिस्मेंट ही नहीं होते, बलकि इनका इस ट्रेटरिक रोल, रणनीतिक भूमी का इन्हें नेशनल इंपार्टेंस का स्वाभाविक रूप से दर्जाद देती है, दुनिया के अनेई करक्षा विश्यशक्यों का यह मानना है, कि यह तरीके से वारफेर के तरीके डाइनेमिक हो रहे हैं, ऐसी परिशिटियों में में एंड मशीन, यानि मनुश्य और मशीन के बीच इफेक्टिब कॉइडनेशन, प्रभावी, समन्वे का यह होना, यह अति आवश्यक होता जा रहा है, चाहे वह साधारन परिशिटी हो, या फिर साधारन परिशिटी, हर इस्तिति में किसी भी कमांड सेंटर का उससे जुड़े हुए सभी लोगों के भी इनफार्मेशन के सीमलेस फ्लो का यह होना बहुत जरूरी है, और इस प्रकार के कम्निकेशन सिस्टम कई कारणों से यह महत्रपूर्ण होता है, इफेक्टिव कम्निकेशन किसी भी कम्पलेक्स आपरेशन के क्वाडलेशन में यह बहुत ही आवश्यक हो जाता है, और यह मिशन में सामिल परसनल के रोल, रस्वांसमेल्टी और उस मिशन के अब्जेक्टिव के प्रती उनकी अवेरनेस, उनकी जागरुकता को यह लगातार बढ़ाता रहता है, एक क्लियर और शेक्टिव कम्निकेशन चैनल ना केवल टाइमली और इफेक्टिव डिसीजन मेकिंग में वह मदद करता है, बलकि कमांड के आर्डर्स को फील्ड फार्मेशन तक पहुंशाने और स से फीड़ बैक प्राप्त करने के लिए भी यह एक महत्पुन माध्यम होता है, साथ यो, दूसरी और जब सोल्डर्स अपने को पूरी तरह से इनफार्म और इंक्लूड़ेट पाते हैं, तो उनके मुरेल और यूनिटी को बहुत ही बढ़ावा मिलता है, किसी भी उद्धत या आपरिसनल इंवार्मेंट में यादि पूरी इंफार्मेशन अवेलेबल हो, तो इसका सेफटी और स्टेडी दोनों पर काफी पाजटिब इंपैक्ट होता है, इन सब बातों के आलावा क्राइशिस मैनेजमेंट की अवस्था में एक क्लियर कम्मिनिकेशन चैनल तो एक राम बांड की तरह यह काम करता है, और ऐसा तब और यह आवश्यक हो जाता है, जब सिच्वेशन बहुती डाइनमिक हो, यानि बहुती गटशील हो, और रेस्पांस टाइम जब बहुत कम होता है, यह सब बातें अईतिहासिक रूप से सिध्ध हैं, और हम इतिहास से सीखत हुए भवश्यकी सुरक्षा और समर्द के लिए लगातार हम सभी प्रयातरत हैं, साथियों, कम्यूनिकेशन के महत्तों को जब मैं अईतिहासिक रूप से सिध्ध कर रहा हूं, तो यह अईतिहासिक कहने का मेरा मतलब मानो सब्विता के प्रारंब से ही है, मानो इतिहास के पंडों को आप पल्टें, तो आप यह पाएंगे कि पूरी मानो सब्विता का जो इवालिशन हुआ है, यह विकास हुआ है, वह एक तरह से कम्यूनिकेशन और इवालिशन के आधार पर हुआ है, जब भासा का आविश्कार नहीं हुआ था, तब भी मानो किसी न किसी माध् से, आपने देखा होगा कि भीम बेटका जैसे अनेक प्राचीम अस्थलों पर आदि मानो के दवारा ऐसे चित्र बनाए गए हैं, जिसमें वह इशारों के माध्यम से कुछ कहना चाहते हूं, यह इशारों के माध्यम से कुछ कहना कम्यूनिकेशन का ही एक उदारन है, धीरे हीरे सब्विता का विकास हुआ, तो मानो ने कम्यूनिकेशन के सिस्टम को और डवलप किया, और भाशा का विश्कार हुआ, तर लेखन प्रणाली का विकास हुआ, उसके बाद एक जगह से दूसरी जगह तक मेसेश को पहुँचाने के लिए कबूतरों का भी इस्तिमाल कि किया जाने लगा, एक अस्थान से दूसरे अस्थान को संदेश वेजने के लिए, आधने की युगमेरी हम देखें, तो संदेश पहुँचाने के लिए, पोस्ट सिस्टम का यूज किया जाने लगा, किसी राज्य के अंदर, या किसी डेश के अंदर, या फिर एक देश से दूसरे डेश में भी चिठियों का आदान प्रदान, लेटर्स का आदान प्रदान ये किया जाने लगा। आपस में भी कुछ लोग, आप मेंसे भी यहाँ पर कुछ लोग होंगे, जिन्होंने ब्लू करल में आने वाले इंड लेटर्स, अंतर देशी ये पत्र को आपने देखा होगा, पहले उसका भी प्रियोग किया जाता था। हमारे हाँ तो दुनिया की वन आप दे वोल्डेस्ट सबसे पुरानी और वन आप दे लार्जेस्ट बड़ी डांक ब्योस्था पोस्टल सिस्टम अभी भी पाई जाती है, दुनिया में और किसी देश में नहीं है, इसके आलावा समय के साथ साथ फैक्स मशीनों के माध्यम से भी सूशनाओं को तुरंत भेजने का इंतजाम किया गया, उसके बाद इंटरनेट का जमाना आया, तो कम्मिनकेशन का यह माध्यम इमेल तक पहुँच गया, और आज तो हम इतने अधिक डवलप्ट यूग में जी रहे हैं, डवलप्ट एरा में जी रहे हैं, कि हम वाट साथियों, आज हमने अपने कम्मिनकेशन के सादनों को इतना विक्सित कर लिया है, कि हम इस पेस्ट में सेटलाइट भेज रहे हैं, उसके माध्यम से दुनिया के एक कोने में बैठा हुआ, आदमी, दुनिया के दूसरे कोने में बैठे हुए आदमी से नह सिर्फ बात कर सक सकता है बलकि उससे लाइब भी देख सकता है आज से कुछ देशक पहले जो शीज कलपना लगती थी आज वह सच्चाई बन गई है यथारत बन गई है और ऐसा सिर्फ और सिर्फ कमरुकेशन के दम पर ही यह संभव हो पाया है कहां तो मानों पहले अपने घर परिवार और गाउं तक सिमित रहता था और कहां है आज हम देश दुनिया की खबरों को अपनी जेव में लेकर घूमते हैं इतनी बड़ी प्रगति सारे भारत में ही नहीं सारे विश्यों में हुई है साथियों कम्रिकेशन के इतिहास में यदि हम पिछले एक दो दसकों पर नज़र डालें तो इस दौरान यो प्रोग्रेस हुई है अब तक की सारी प्रोग्रेस पर यह भारी पड़ती है कम्रिकेशन में जब एड़वांस टेकलाजी का रोल कहीं ज़्यादा बढ़ गया है कोबिद के दोरान हम सब ने यह देखा होगा जब लागडाउन था उस समय भी स्कूल कालेज आज सभी जब बंद हो चुके थे उस समय भी यह संचार विवस्था कम्रिकेशन के नए माध माध्यम का ही यह करिश्मा था उसी का कमाल था कि शिक्षा व्यवस्था पर शिकिट्सा व्यवस्था पर और जरूरी शेवाओं पर कोई ज्यादा नेगेटिव इंपक्ट नहीं पढ़ने पाया तेली एजुकेशन के बाद्यों माध्यम से विद्यार्ची घर बैठे शिक् कमुनिकेशन की ही भूमिका है साथियों कि अब हम सिर्फ आपस में ही नहीं बलकि इंटरनेशनल लेबल पर भी इनफार्मेशन का आदान प्रदान करने हैं साथियों आज हम जिस वेरी लोव फ्रेक्वेंसी स्टेशन की अस्थापना करने जा रहे हैं यह हमारे मेरिटाइम के लिए कमुनिकेशन अस्थापिट करने की कड़ी में हमारा एक बहुत ही महत्तपौनुक प्रयावस है और यह हमारी आर्ण फोर्स के कमांड सेंटर के साथ समुद्र में तैनात हमारी शिप्स और सब मेरिंस के बीच एक स्ट्रांग और रियल टाइम कमुनिकेशन यह डब साथियों कई बार हमारे पास एक्विप्मेंट भले ही जादा हों मैन पावर भले ही जादा हों लेकिन उस स्थिट में भी अगर हमारे पास सटीक सूचना नहीं है सटीक इनफार्मेशन नहीं है और हमारे बाकी के सेंटर के साथ हमारा अच्छा कमुनिकेशन नहीं है तो हम और जीत के बीच एक निर्णायक फैक्टर साबित हो सकता है इसलिए इस वेरी लो फ्रेक्वेंसी इस टेशन का महत्व है साथियो हमारे पास रियल टाइम कम्मिनिकेशन न हो तो लाख हैसेट्स होने के बावजूद हम बढ़त हासिल किसी भी सूरत में नहीं कर सकते हैं इसलिए मैं समझता हूँ कि हमारे कम्मिनिकेशन सिस्टम का मजबूत होना उतना ही इंपार्टेंट है जितना इंपार्टेंट हमारे लिए मिलिटरी इक्विप्मेंट का होना है साथियो आज हमारी नेवी के पास बड़ी शंख्या में शिप्स हैं मैं नंबर नहीं बतलाना चाहता हूँ बड़ी शंख्या में हमारी नेवी के पास इसमें शिप्स हैं इसके आलवा भी ऐसे अनेक प्लेट फार्म्स हैं जो डीप सीज गहरे समुद्र में कारे रथ हैं भारती नौसेना के अनेक जहाज वा अन्य प्लेट फार्म पूरो पूरे इंडो पैसिक रीजन में फैले हुए हैं भारत और हमारी नौसेना का स्फेर आप इंट्रेस्ट पूरे इंडो पैसिक रीजन में इस्ट से मलक्काय वेस्ट में गल्फ अफ एडिन और परिशियन गल्फ और अप्रिगा के इस्ट कोश तक पहला हुआ है। हिंद महा सागर शेतर में तो हमारी भारतिय नोशेना फर्स्ट रेस्पांडर और नेट सेक्योर्टी पार्टनर के रूप में उभड कर आई है। एक और महत्पुन बात पिछले कुछ वर्सों से तेजी से देखी जा रही है मेरे साथियों आज दुनिया के लभी लगबग सभी बड़े देशों का ध्याम मेरिटाइम रिसोर्सज की और जा रहा है। आज कई मिनरल्स कई रेर अर्थ इत्यार जो समुद्र के अंदर पाये जाते हैं इन मेरीन सूर्सज को प्राप्त करने के लिए दुनिया के बड़े बड़े पावर्स हिंद महासागर्श शेत्र में आने के लिए होड लगा रखी है। तो चाहे वह ब्योसाई की दृश्टिशे हो या फिर शक्योटी का दृश्ट्रों हो हर दृश्टिशे हमार और अधिक आवश्चक हो जाता है। साथियों इतिहास भी इस बात का गवाह है कि जिस भी देश ने दुनिया में अपनी विशेष पहचान बनाई है जो शक्तिशाली बने हैं उन्होंने एक समय में समुद्र पर डामिनेट जरूर किया है और फ्रांसीशियों पुर्तगाल और अंग्रेजों ने समुद्र में अपना इफ्यक्टिव प्रजंस इन लोगों ने दर्ज कराई है। इस स्ट्रेटिजिक डॉमिनेशन तथा रिसोर्सस के कमपटिशन में अगर भारत को अपना इंट्रेस्ट शक्योर करना है तो हमारे पास प्लेट फार्म्स और एक्वि है इसलिए यह भेरी लोव फ्रेक्वेंसी याज यह इस इसका जो यहां पर शिला द्याश हुआ है उसका एक महत्व है एक मजबूत कम्मुनिकेशन ही हमें मजबूत